अगर आप बिमार हो जाते हैं तो क्या करते हैं टाबलेट्स खाते हैं या सिरप पीते हैं आज मैं आपको कुछ ऐसे एंवायरमेंटल हीलिंग मेडिसंस बताऊंगी जो अगर आप एक्जीक्यूट करने लग जाओ अपने रुटीन में तो आपको किसी भी प्रकार की मेडिसंस या सिरप्स की जरूरत नहीं होगी इस वीडियो को एंड तक जरूर सुनिये क्योंकि जो 10th नमबर नाच्रल हीलिंग मेडिसं है वो बहुत इंपॉर्टन फाक्टर है उसको जरूर अपलाई कीजेगा and you will see the changes drastically अगर आप सुबा के 8 बजे से लेकर शाम के 6 बजे तक की खाएंगे उससे पहले या उसके बाद नहीं खाएंगे तो आप active फील करेंगे, energetic फील करेंगे और आपका digestion भी बेटर होगा नमबर टू, light is medicine पूरे दिन में अगर आप एक घंटे की भी sunlight ले लेते हैं ना अगर आप पूरे दिन में 4 लिटर से जादा या 4 लिटर तक भी पानी पी लेते हैं वो आपके body के toxins को excrete करता है तो try to stay hydrated, मगर एक reminder है अपने कोई भी मील से या तो आदे घंटे पहले पानी पीजिये या अपनी मील फिनिश हो जाने के at least 45 मिनट बाद पानी पीजिये नमबर 4, Earth is your medicine रिसर्च कबकी आ चुकी है कि अगर आप घास में लंगे पाउं वाप करते हैं तो आपको वो body में इलेक्रॉंस देते हैं जिसे कि आप activated और healthy पील करते हैं नमबर 5, Keeping fasting is your medicine अगर आपको कभी भी fever आ जाए तो इस tip को जरूर अपनाएगा 40 degree temperature में एक बात लीजिये for 20 to 25 minutes आपको sweating होगी और देखना आपका temperature बिल्कुल नीट्रल हो जाएगा And lastly and the main medicine that can heal you is food अच्छा खाओ, seasonal खाओ, local food खाओ, time से खाओ आपको वो एक healthy lifestyle देगा ही देगा आप active feel करोगे, energetic feel करोगे, आपका weight loss भी होगा, fat loss भी होगा, stress भी body से दूर होगा और आप अपनी सारे काम समय पे भी कर पाएंगे अगर आप एक healthy food खाएंगे तो क्योंकि आपका gut आपके mind से connected है आपका mind वही सुनता है जो आप उसको feed करते हैं So eat proper meals at proper interval of time So ऐसी और health tips क्लिए तुरंद की तुरंद हमें follow कीजिए and subscribe कीजिए And customized diet plan क्लिए तो आपको पता ही है कि हमें DM कीजिए Thank you very much